Hello kids, आज हम पढ़ेंगे articles. Articles three types के होते हैं. A, N and the. But, articles पढ़ने से पहले, हमको vowels and consonants का पता होना बहुत जरूरी हैं. तो चलो, शुरू करते हैं. Kids, हमारी English Alphabet Family में 26 letters हैं, जिनमें से 5 letters A, E, I, O and U. इनको बोलते हैं vowels. और बाकी, जितने भी letters बच गए, उनको बोलेंगे consonants. Kids, अब जब हमें vowels and consonants पता चल गए हैं, तो अब हम जानेंगे article brothers को, जो की है A, N and the. तीनों के तीनों भाई, nouns की और इशारा करते हैं, यानि nouns के पहले लगाये जाते हैं. जो जुड़वा भाई है A and N, ये दोनों singular noun को पॉइंट करते हैं. और इन में से जो बड़ा भाई दा है, वो singular and plural, दोनों noun की और इशारा करता है. आर्टिकल A and N, आम तौर पर one person, one place, one animal and one thing के साथ देखे जाते हैं. वैसे तो दोनों जुड़वा हैं, पर दोनों की अलग-अलग hobbies हैं. आर्टिकल A, ऐसे noun के साथ देखा जाता है, जो consonants से शुरू हो. For example, A bus A cow A girl A zoo आर्टिकल N को ऐसे nouns को सुनना पसंद है, जो vowel के साथ से शुरू हो. For example, An umbrella An octopus An ink bottle An elephant चलो, अब कुछ ऐसे sentences देखते हैं, जिनमें ये तीनों आर्टिकल ब्रादर्स एक साथ दिखें. That is a stall. There is an umbrella on the stall. ये ये देखकर हम कह सकते हैं कि आर्टिकल A and N सिंगुलर नाउन के साथ यूज होते हैं. आर्टिकल दा, जब नाउन को किसी sentence में दूसरी बार बताया जाता है, तब यूज होता है. इसलिए इस sentence में दा स्टॉल होगा. N यूज होगा. A, E, I, O, U से पहले जो वर्वल्स हैं. आपल आपल शुरू होता है A से. A is a वर्वल. So, an apple. आइस्क्रीम आइस्क्रीम शुरू होता है A से. A is a वर्वल. So, an elephant. आइस्क्रीम आइस्क्रीम शुरू होता है A से. An I is a वर्वल. So, an ice cream. Orange. Orange शुरू होता है O से. O is a वर्वल. So, an orange. Amrella. Amrella शुरू होता है U से. U is a वर्वल. So, an amrella. A use होगा consonants के आगे. A, E, I, O, U को छोड़कर बाकी जितने भी letters है वो सब consonants है. Star. जो की शुरू होता है S से. S is a consonant. So, a star. Book. जो की शुरू होता है B से. B is a consonant. So, a book. Child. जो की शुरू होता है C से. C is a consonant. So, a child. Woman. जो की शुरू होता है W से. W is a consonant. So, a woman. Da का use किसी भी specific and particular noun के आगे लगता है. Singular and plural noun के साथ लगता है. And जब किसी noun को second time बताया जाता है तब भी da लगाया जाता है. For example, the sun. Sun मतलब सूरज. जो की singular है और पूरी दुन्या में भी एक ही है यानि specific है. इसी लिए इसके आगे da लगेगा. The moon. Moon means चांद. Again, moon भी singular है और पूरी दुन्या में एक ही है. यानि specific है. इसी लिए इसके आगे भी da लगेगा. The moon. The Taj Mahal. ताज महल भी singular है और specific भी है. इसी लिए इसके आगे भी da लगेगा. The dogs. यहां बहुत सारे dogs की बात हो रही है. And जब भी कोई noun plural होता है, तो उसके आगे da लगाया जाता है. The kids. Kids मतलब बच्चे. यहां भी plural की बात हो रही है. तो da लगेगा. यानि the kids. The books. Books मतलब किताबें. Again, यह भी plural है. तो इसके आगे भी da लगेगा.